Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का चैप्टर नंबर सेवन cardiovascular system है ना, heart को लेकर के यहाँ पे हम बातें करेंगे बेटा। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, heart के अंदर बहुत सारी बातें होती हैं, बहुत बड़ा टॉपिक है, हमें सिलेक्टेड टॉपिक तक ही रहना है। वही सिलेक्टेड टॉपिक हमको, अच्छा ये सारा जो ह्यूमन एनाटॉमी के पार्ट्स हैं उनकी टर्मिनोलॉजी बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि जब आप लोग सेकंड ईयर में जाओगे तो यही टर्म्स जो हैं वो क्या होते रहेंगे, आपको क्या है बार बार यूज में आएंगे। इसके अंदर जो टर्म्स हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो एचएपी को जो चैप्टर मतलब जो हमारा सब्जेक्ट है इसमें टर्म्स को अच्छे से याद रखना है, जिससे कि हमारा सेकेंड ईयर बहुत आसान हो जाएगा। तो यहां पर हमने सिर्फ एनाटॉमी लिया है, फिजियोलॉजी अलग पार्ट में लेंगे, एनाटॉमी इस पार्ट में लिया क्योंकि लेक्चर थोड़े से बड़े हो रहे थे, क्योंकि समझना पड़ेगा। यहाँ पर काफी सारे बच्चों को दिक्कत है, जो बच्चे बायो सेक्शन से आए हुए हैं, बायो से ट्वेल्थ से, उनको बहुत चीजें आसान लग रही हैं, लेकिन जो बच्चे मैथ साइड से आए हुए हैं उनको चीजें थोड़ी सी टफ लग रही हैं। बहुत से कॉल आ रहे हैं मेरे पास कि सर मैथ्स वाले हैं, हमको बड़ा टफ लगता है ये वो, ठीक है। तो कोई बात नहीं, मैं ऐसे ही लेके चल रहा हूं, इस हिसाब से लेके चल रहा हूं कि चीजें सबके लिए आसान हो जाएं, ठीक है। अब आप समझते हैं हम लोग यहाँ पे कुछ बातों को स्टार्ट करते हैं। Cardivascular system, तो एनाटॉमी, एनाटॉमी हम सबको पता है, हम लोग किसी चीज को काट करके उसके अंदर को एनालाइज करते हैं तो उसको एनाटॉमी कहा जाता है, ठीक है ना। heart का एक डायग्राम सब लोगों को पता है, तो पहले हम समझते हैं, इंट्रोडक्शन की बात करें। The blood circulatory system actually, okay ठीक है, थोड़ा और मोटा कर लें, ओके अब ठीक है, चीजें अच्छे से हाईलाइट हो जाएंगी। क्या कह रहा है, the circulatory system. हमारी बॉडी में अगर सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो सर्कुलेटरी सिस्टम हम सबको पता है दो चीजें होती हैं, एक लिम्फेटिक सर्कुलेटरी सिस्टम है और एक ब्लड का सर्कुलेटरी सिस्टम है, ठीक है ना। तो फिलहाल कह रहा था ब्लड सर्कुलेटरी, यहां पर हमने इसलिए क्या मेंशन कर दिया, blood circulatory system. Lymph circulate करता है, पढ़ चुके हैं हम लोग, है ना, लिम्फ के बारे में चैप्टर नंबर सिक्स में हम लोगों ने पढ़ा था। तो blood circulatory system is system of organs, ये ऑर्गन्स, बहुत सारे ऑर्गन्स का सिस्टम है। इसके अंदर कौन कौन चीजें आ रही हैं, heart आ रहा है, ठीक है, heart आ रहा है, ब्लड वेसल्स आ रही हैं। That include, इसके अंदर क्या क्या चीजें हैं, heart है, ब्लड है और sorry heart, blood vessels and blood, तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है। heart पंप करेगा, ब्लड वेसल पाइप का काम करती है, उनके अंदर से ब्लड खून बहता हुआ जाता है, और खुद ब्लड, ब्लड को भी हम लोग डिटेल में पढ़ चुके हैं चैप्टर नंबर फाइव में, ठीक है। तो यहां पे हम ब्लड को नहीं पढ़ेंगे, यहां पे हम केवल क्या पढ़ेंगे, heart और ब्लड वेसल्स के बारे में डिटेल में जानेंगे, ठीक है। एंड ब्लड which is, ये जो खून है जो कि सर्कुलेट करता है throughout the entire body of a human, पूरी ह्यूमन बॉडी में सर्कुलेट करता है। एंड अदर वर्टिब्रेट, वर्टिब्रेट कौन होते हैं, जिनके पीठ में हड्डी पाई जाती है ना, जैसे कि मछलियां हैं, काव है, डॉग है, ये सब वर्टिब्रेट होते हैं। It includes the cardiovascular system और वस्कुलर सिस्टम। हम इसको कार्डियो और वस्कुलर, वस्कुलर का मतलब होता है नरिशमेंट, ठीक है, ऐसा वस्कुलराइज जहां पे खूब सारा नरिशमेंट की संभावना हो, कैसे होगी? प्लांट्स के अंदर वस्कुलर सिस्टम कौन करता है? जाइलम फ्लोएम जो खाना पीना पहुंचाता है, है ना। हमारी बॉडी में कौन है? ये ब्लड होता है। ओके, और या सिंपल इसको वस्कुलर सिस्टम भी कहते हैं, that consist of the heart and blood vessels. यहां पे हम लोग स्पेशली किस पे फोकस करेंगे? Cardiovascular system, जिसके अंदर अपना heart और ब्लड वेसल्स होते हैं। ठीक है, अब Cardiovascular system की डेफिनेशन की बात करें तो it is a closed system. ये क्लोज सिस्टम है। कैसे क्लोज सिस्टम है समझो, ये अपना heart, ठीक है ना, इस टाइप से रहता है, इसके चार चैम्बर होते हैं। ठीक है, यहां से ब्लड वेसल्स निकलती हैं और ये यहां आ जाती हैं। ठीक है, क्लोज। फिर यहां से ब्लड वेसल्स निकलती हैं, वो यहां आ जाएंगी। अब इसको हम डिटेल में समझेंगे भी कि ऐसा कैसे हो रहा है। जब हम पढ़ेंगे सिस्टेमिक सर्कुलेशन तो डिटेल में इसके पास हम लोग आएंगे और बातें करेंगे। ठीक है, तो इस टाइप से ये हमारा क्या है, क्लोज होता है। खून इसी के अंदर रहेगा, खून हमारा बाहर नहीं आता है, खून हमारा बाहर नहीं आता है। यहां पर सेल्स वगैरह रहते हैं हमारे पास, क्या होते हैं ये सेल्स होते हैं, और इसके अंदर का ऑक्सीजन यहां आ जाएगा, CO2 यहां चला जाएगा। चीजों का आदान प्रदान होता है, लेकिन खून एक बंद सिस्टम में फ्लो करेगा। ठीक है ना, तो क्लोज्ड, ध्यान रखना क्या कहा गया है, क्लोज्ड। ये मार्क कर लेंगे, close system of the, it is a close system of heart and blood vessels. Heart और ब्लड वेसल का क्लोज सिस्टम होता है। The heart pump blood into blood vessels. Heart जो होता है पंप कर देगा, धक्का मार देगा खून को किसमें, ब्लड वेसल्स में, यानी कि नसों के अंदर खून की जो नसें होती हैं। Then blood vessel circulate the blood to all parts of the body to cell. ये ब्लड वेसल्स हैं, पूरा जाकर के क्या करेगा, सर्कुलेट कर देगा। ठीक है, इस ब्लड वेसल्स को भी हम डिटेल में लेंगे, ठीक है, जब इसमें आगे हमारे इसी चैप्टर में आएगा। ब्लड वेसल भी हमारे पास एक टॉपिक है जिसको हम डिटेल में समझेंगे। ठीक है ना, तो ब्लड वेसल ले जाकर के पूरी बॉडी और सेल के पास ले जाकर के खून को सर्कुलेट करवाता है। फंक्शन क्या है इसका, तो deliver oxygen and nutrients. Main काम क्या है, ऑक्सीजन पहुंचाना हर एक सेल के पास और हर एक सेल के पास न्यूट्रिएंट पहुंचाना to all body cells. Transport करता है एंजाइम्स एंड हार्मोन्स, हमारी बॉडी में जो हार्मोन्स निकलते हैं ब्रेन से उसको ले जाकर के पूरी बॉडी में सर्कुलेट करवाएगा। And to remove carbon dioxide, और हमारी बॉडी सेल लगातार काम कर रही है, जब सेल काम करता है तो हमको पता है सेल के अंदर क्या होता है, सेल के अंदर क्या है, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट मतलब C N H two N plus two, याद आया ये फॉर्मूला? <laughs> कार्बोहाइड्रेट किसका बना होता है, कार्बन हाइड्रोजन का। ये जब ब्रेक करता है इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन तो क्या निकलता है, C O two plus H two O और प्लस एनर्जी। एनर्जी हमारी बॉडी यूटिलाइज कर लेती है, सी ओ टू को बॉडी से बाहर निकलना होता है। ये प्रोसेस चलती है हमारे सेल के अंदर। जितना भी कार्बोहाइड्रेट है ऑक्सीजन की प्रेजेंस में बर्न होता है, सी ओ टू और एच टू निकलता है। एच टू ओ भी हमारी बॉडी इस्तेमाल कर लेती है, एनर्जी को भी हमारी बॉडी इस्तेमाल करती है, सी ओ टू को बाहर निकलना होता है, अदरवाइज दिक्कत आएगी। ठीक है, anatomy of heart की बात करें, आप पूरा डिटेल में समझे, लोकेशन की बात करें। देखो एनाटॉमी में क्या होगा, कहां पाया जाता है, क्या heart के पार्ट हैं वगैरह वगैरह। तो लोकेशन की बात करें, heart is present in thoracic cavity. उम्मीद कर रहा हूं थोरेसिक मतलब समझते हो गए आप, है ना। थोरेसिक वाला पार्ट होता है, चेस्ट वाला part. In the mediastinum between the lungs, ठीक है, in the mediastinum between the lungs. तो ये हम देख सकते हैं रिब्स है और ये हमारा heart कुछ इस टाइप से ये मौजूद हो रखा है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? ठीक है, आ गया, प्रोटेक्शन में रहता है ये, ठीक है। In the mediastinum between the lungs, lungs के बीच में होता है, इसके दाएं बाएं लंग्स रहती हैं। The heart is medial to lungs, lungs के मीडियल रहेगा, बीच में रहेगा। पोस्टेरियर टू स्टर्नम, ये स्टर्नम है आगे वाला, ये आगे वाला क्या है, स्टर्नम है। उम्मीद कर रहा हूं ये पार्ट याद होंगे बोन्स के, इसके पीछे है पोस्टेरियर मतलब इसके पीछे। Anterior to the vertebral column, जब पीछे का वर्टिब्रल कॉलम बैकबोन होती है उसके एंटीरियर आगे होगा ये। And superior to the diaphragm, ये नीचे क्या होता है, डायफ्राम होता है, उसके ऊपर होता है। तो ये पोजीशन दे दोगे इसके, अगर लोकेशन समझ में आती है, क्वेश्चन आता है तो। It's distal end, distal end मतलब इसका आखिरी छोर। इस distal end the apex point to the left. देखिए अगर गौर से देखें हम लोग इसको, तो ये जो एपेक्स है, इसका किनारा होता है, ये लेफ्ट की तरफ है, है ना, ये लेफ्ट साइड है इसका। This is the right side and this is left side. Point to left terminating at the level of the fifth intercostal space. ये देख रहे हो फिफ्थ, ये फिफ्थ वाली जो ये इंटरकोस्टल वाला जो पार्ट है जहां पे आकर के रिब चिपक रही है, यहां पर आकर के इसका एंड हो रहा है। तो पूरी लोकेशन एग्जैक्ट दिखा दी है। Heart को समझे अगर हम लोग, तो heart के बारे में जब भी बात चलेगी तो ये इसका बेस कहा जाएगा, बेस ऑफ the heart, ठीक है ना। ये इसका एपेक्स रहेगा किनारा वाला, ये लेफ्ट बॉर्डर, ये राइट बॉर्डर, ये सुपीरियर बॉर्डर। तो इस टाइप से जब भी बात होगी heart को लेकर के तो ये टर्मिनोलॉजी हमारी इस्तेमाल होगी। क्लियर है? लोकेशन आ गई हमारे पास, आगे आते हैं। लोकेशन के बाद आता है covering, very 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 important, mark कर लेंगे इसको। यहां से बच्चा बड़ा कंफ्यूज रहता है, बात को समझना बेटा, मैं तो एक चीज समझाऊं मैं कवरिंग से यहां पर क्या है, बच्चा क्यों कंफ्यूज रहता है कवरिंग में। पहले थोड़ी सी मैं हिंट दे दूं। देखो एक हमारे पास क्या है, ये हमारा बड़ा गंदा डायग्राम है, आ, ऐसे करके बना लेते हैं अपना heart, ठीक है, ये अपना heart है। अब बात समझना, ये तो है heart का मेन, ये मेन heart है, इसके ऊपर क्या होगी, एक कवरिंग पाई जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखना, this is the कवरिंग, और heart जिसका बना हुआ है this is the wall of heart, heart की दीवार, इसको कहा जाता है heart की दीवार। This is the covering. इन दोनों के बीच में एक स्पेस पाया जाता है, इन दोनों के बीच में एक स्पेस होता है, इसके अंदर एक फ्लूइड भरा रहता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, इससे कई बार झटका अटका लगता है तो heart के ऊपर डायरेक्ट असर नहीं आएगा, ठीक है, heart उसको क्या करेगा, वो फ्लूइड जो है उस झटके को झेल जाता है। कई बार हम गिरते हैं, पड़ते हैं, चोट लगती है, ठीक है। तो कवरिंग, कवरिंग की खुद की अभी हम देखेंगे तीन परतें होती हैं, वॉल्स खुद तीन परतों में डिवाइड होता है, उसको करेंगे बात डिटेल में। तो इतनी बात दिमाग में रख लोगे, करें अब आगे। Covering is not the wall of heart, covering अलग है, heart जिसका बना हुआ मसल्स का वो अलग है। तो समझो बात को, ये देखो यहाँ पे मैंने समझाने की कोशिश की है, heart का थोड़ा सा टुकड़ा काट लिया यहाँ पे मैंने, तो ये है वॉल ऑफ heart, ये जो है ये अंदर heart है, ठीक है ना, यहां शुरुआत हो जाती है हमारे पास, this is the wall of heart, ठीक है। सबसे बाहर, सबसे बाहर का होता है, फिर ये बीच का, इसके तीन हिस्से हैं, ये पहला हिस्सा, ये दूसरा हिस्सा और ये तीसरा हिस्सा। जो heart जिस मसल की बनी है उसके तीन पार्ट है, ये बाहर की कवरिंग है इतनी, this is the outer covering, this is the outer covering. ये बीच में स्पेस है, ठीक है, ये स्पेस है जिसके अंदर क्या भरा रहेगा, फ्लूइड भरा रहेगा। क्लियर है? तो समझ लो यहाँ पे बात करते हैं, जो बाहर की कवरिंग होती है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पेरिकार्डियम। क्या कहते हैं, पेरिकार्डियम। इस पेरिकार्डियम की जो सबसे ऊपर की परत है वो फाइब्रस पेरिकार्डियम, फाइब्रस बड़ी मतलब फाइबर टाइप की होती है, मजबूत होती है, ठीक है ना। जस्ट उसके नीचे सीरस पेरिकार्डियम और पैराइटल लेयर भी कहते हैं, ठीक है, सीरस पेरिकार्डियम और पैराइटल लेयर भी कहते हैं। अब जो ये वाली लेयर है ना बेटा, ये कॉमन हो जाती है थोड़ी सी, इसको हम सीरस पेरिकार्डियम, ये सीरस पेरिकार्डियम है, ये भी सीरस पेरिकार्डियम है, एक्चुअली ये दोनों एक ही लेयर है, इनके बीच में फ्लूइड है। ये देखो, ये भी सीरस पेरिकार्डियम है, ये भी सीरस पेरिकार्डियम, बट ये पैराइटल है, बाहर की तरफ है, ये विजरल लेयर है, विजरल लेयर यानी कि जो heart की मसल्स है उससे चिपकी हुई है, ये उससे चिपकी हुई है, तो इसको हम एपिकार्डियम भी कहते हैं। देखो pericardium is the outer layer, epicardium जो मेन heart की मसल्स है यहां से लेकर यहां तक, this is the main muscles, इसके ऊपर की जो कवरिंग है, एक्चुअली देखा जाए तो ये कवरिंग यहां तक काउंट की जाएगी, ठीक है, लेकिन ये क्या है, इससे चिपकी हुई है, ठीक है, मेन मसल जो है heart की उससे क्या हो रखी है, चिपकी हुई है, तो ये कॉमन हो जाती है ये वाली पेरिकार्डियम की जो लेयर है। तो ये सीरस पेरिकार्डियम जो है कॉमन है, इससे चिपकी हुई है और इसके इसके बीच में फ्लूइड है, ये मेन मसल्स आ जाएगी, ठीक है। तो ये तीन पार्ट कवर हुए पेरिकार्डियम के, पहला, दूसरा और तीसरा। तीसरा वाला पार्ट कॉमन रहेगा। मायोकार्डियम में आ जाए, ठीक है, ये पेरिकार्डियम है, this is epicardium. Epicardium क्यों कहा गया कि वॉल के ऊपर है, सबसे टॉप मोस्ट वॉल है ये।
इसमें सेकंड लेयर पे क्या आ गई, मसल लेयर्स आ गई, और सबसे अंदर क्या आ गई, एंडोकार्डियम। तो एक्चुअली देखा जाए तो यहाँ दो ही पार्ट हैं, ये जो heart की मसल्स है वो दूसरे दो चीजें पाई जाएंगी, मायोकार्डियम जिसे मसल लेयर कहते हैं मेन, जो कि कॉन्ट्रैक्ट वगैरह करता रहता है अपना, और endocardium inner endothelial lining covering the tuberculae. यहां पर इस तरह से लेयर्स पाई जाती है, पाइपिंग सिस्टम से रहते हैं जिसे ट्यूबरकुले कहते हैं, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आई। तो इसी को हमने यहाँ लिखा हुआ है, ये बहुत ज्यादा जरूरी, बच्चे हैं बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, पेरिकार्डियम, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम, ठीक है। दीवार को एकदम सेट कर लेना है। तो देखो फिर से हम एक बार देख लेते हैं इसको। अब पेरिकार्डियम <coughs> और पेरिकार्डियल सैक, सैक मतलब पाउच, फाइब्रस पेरिकार्डियम जो सबसे ऊपर होता है, sac made up of tough connective tissue, सबसे ऊपर क्या है, फाइब्रस आ गया। Then double layered serous membrane, ये डबल लेयर है, ये डबल लेयर है, एक ये और एक ये, ठीक है, ध्यान रखेंगे। यहां से लेके यहां तक ये क्या है, यहां से लेके यहां तक ये पेरिकार्डियम के ही पार्ट है। ये जो अंदर की लेयर है, ये जो डबल लेयर होती है, ये और ये डबल लेयर है, इसके अंदर वाली लेयर इस मसल्स को, यानी कि क्वेश्चन आ सकता है which layer of pericardium directly attaches the myocardium या मसल्स, heart ऑफ मसल्स, तो ध्यान रखेंगे कौन सा आ जाएगा, विजरल पेरिकार्डियम, ठीक है। तो पैराइटल पेरिकार्डियम, विजरल पेरिकार्डियम, एका एपिकार्डियम, विजरल को ही हम लोग एपिकार्डियम भी कह देते हैं। कवर द heart, ये heart को कवर करती है, ये heart हमारा यहां से स्टार्ट होता है, ठीक है। अब आगे आते हैं, थोड़ा टाइम दे रहा हूं मैं इसको क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये। सीरस फ्लूइड, एक फ्लूइड होता है, इसको सीरस फ्लूइड कहा गया। अब सीरस मतलब समझते हो तुम लोग, है ना, सीरस, सीरस वर्ड हमने इस्तेमाल किया था, जो एक्चुअली सीरस क्या हो जाता है, जैसे सेरा होता है, है ना, हम लोग बोल देते हैं। तो ये क्या होता है, डायरेक्टली फ्लूइड वो माना जाता है जो डायरेक्टली ऑर्गन से क्या रहता है, ऑर्गन के ऊपर एक तरह से रहेगा करके, तो उसे सीरस बोल दिया जाता है। तो serous fluid fills the pericardial space cavity between parietal and visceral layer. Parietal बाहर वाली, ठीक है, और विजरल अंदर वाली, ठीक है। Function of pericardium, protect and anchor the heart, protect करता है और heart को वहीं का वहीं चिपका के रखेगा। Prevent overfilling of the heart with blood, blood की ओवरफिलिंग रोकता है। अब पता चला खून आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, वो तो फूलता चला जाएगा, तो यहां पे प्रेशर लगा के उसे वहीं का वहीं रोकता है कि आगे नहीं फूलना। जब नहीं फूलेगा तो आगे के वाल्व्स खुल जाते हैं और खून आगे चला जाता है। समझेंगे वाले मैकेनिज्म को हम लोग, ठीक है। Allow for the heart to work in relatively friction free movement, है ना। जब heart बार बार फूलेगा, पिचकेगा, फूलेगा, पिचकेगा, है ना, कॉन्टेक्ट करता है, तो यहां फ्रिक्शन नहीं होना चाहिए। फ्रिक्शन होगा तो चोट लगेगी, चोट लगेगी तो मसल्स खराब हो जाएंगी, ठीक है ना। तो इसीलिए कई सारी ये तीन इसके मेन काम है, ये फंक्शन भी इसके इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। वॉल ऑफ heart सबसे ऊपर एपिकार्डियम, इसको हम विजरल पेरिकार्डियम भी कहते हैं, outside layer of connective tissue on surface of the heart, है ना, heart वॉल के सबसे ऊपर मेन जो दो मसल्स आते हैं, मतलब ये मसल्स मेन होती है, myocardium, thick wall of cardiac muscle, ये मेन हो जाती है। Then अंदर आती है एंडोकार्डियम, इनर एपिथेलियल और connective tissue lining of the heart and valve, ठीक है ना। heart लाइनिंग ये परत होती है सबसे अंदर की, सबसे अंदर की जो परत पाई जाती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोकार्डियम कहते हैं। मेन मसल्स मायोकार्डियम, ठीक है, इन्हीं के अंदर बहुत ज्यादा कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन जो बार बार पंपिंग वाला काम रहता है।
वो यही होता है, ठीक है। तो कवरिंग ऑफ heart और wall of heart clear cut दिमाग में अलग-अलग रखना, ठीक है ना। नाउ चैम्बर्स, चार चैम्बर होते हैं, हम सबको पता है, ठीक है। थोड़ा सा heart दिखा देता हूं, अब ये सब चीजें आएंगी, ज़्यादा आगे चला गया। चलो चैम्बर्स ऑफ heart पढ़ते हैं, फिर से समझ लेते हैं, हमको ये तो पता ही है यहाँ पर, ठीक है। चार चैम्बर होते हैं, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। दो ऊपर होते हैं, दो नीचे होते हैं। ऊपर वालों को हम लोग क्या बोलते हैं, ध्यान रखना, आट्रिया या आट्रियम। एक होगी आट्रिया, प्लूरल हो जाएगा आट्रियम। नीचे क्या हो, नीचे वाले दोनों क्या होते हैं, वेंट्रिकल। तो यहां पर एक कंफ्यूजन और आती है बच्चों को, बच्चा कई बार जो इंग्लिश में लिखता है, देखो आट्रिया पूछ रहा है कि आर्टरी पूछ रहा है, ध्यान रखना आर्टरी नस है, आट्रिया चैम्बर है, स्पेलिंग का ध्यान रखना, बच्चा यहां कई बार कंफ्यूज होता है, ठीक है ना। आट्रिया आर्टरी है ना, तो यहां से कंफ्यूज मत हो जाना। तो आए अगर हम बात करें तो क्या कह रहा है, फोर्थ चैम्बर आर्ट्रियम राइट और लेफ्ट, ठीक है, एक हमारा राइट और एक लेफ्ट, दो आर्टरियां होती हैं, ये रिसीव करती हैं ब्लड को, ठीक है। These receive blood, each atria extend into a smaller external chamber called an auricle. Each atria extends into a smaller, ठीक है ना, जो आर्टरिया होती है वो छोटा सा यहां पर एक चैम्बर बना लेती है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऑरिकल कहते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो आर्ट्रियम लेफ्ट और राइट रिसीव करती है blood, each atria extend into a smaller external chamber, और थोड़ा सा एक चैम्बर निकल के आता है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ऑरिकल बोल देते हैं, ठीक है। वेंट्रिकल, ये भी राइट और लेफ्ट वेंट्रिकल है। इंफीरियर टू आर्ट्रिया, आर्ट्रिया से इंफीरियर, देखो पोजीशन दे रखी है, आर्ट्रिया के नीचे इंफीरियर रहेंगी। Expel blood out of the heart, ये यहां से क्या काम है इनका, जो ब्लड को क्या करती हैं, बाहर निकालती हैं। आर्टरिया रिसीव करती हैं बॉडी से जो भी ब्लड आएगा उसको ये काम क्या करेंगी, यहां पे ब्लड एंटर लेता है, फिर यहां से यहां आता है और फिर यहां से बाहर निकलेगा। अब ये पूरा समझेंगे कहां से निकल के कहां जाता है, पूरा मैकेनिज्म आएगा, उसको समझेंगे बाद में। क्या कह रहा है, the chambers on the left are separated from the chambers on the right, ठीक है, by a septum of wall cardiac muscle, ठीक है। होता क्या है, राइट वाला चैम्बर, यहां पे एक ये वॉल पाई जाती है, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े नहीं होते हैं, अलग-अलग होते हैं, ठीक है ना। यहां पे तो ब्लड आने के लिए क्या होता है, ये रास्ता खुला हुआ होता है। जो ये रास्ता खुला हुआ होता है, यहां पर क्या होता है, वाल्व पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? वाल्व, एक तरह के ढक्कन होते हैं, खुल जाते हैं तो ऊपर खून नीचे आ जाएगा। लेकिन ये लेफ्ट और राइट आपस में बिल्कुल भी कनेक्टेड नहीं होंगे, इनके बीच में एक दीवार पाई जाती है। अगर आर्ट्रिया के बीच में जो दीवार पाई जाएगी उसको हम लोग कहते हैं इंटर आर्ट्रियल सेप्टम। सेप्टम मतलब बीच की दीवार, ठीक है। इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम यानी कि ये बीच की दीवार। तो ध्यान रखना, क्वेश्चन आ सकता है कि इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम किसके बीच में पाया जाता है, इंटर आर्ट्रियल सेप्टम किसके बीच में पाया जाता है। सेप्टा, ये वर्ड कहीं पे भी आ जाए, सेप्टा, सेप्टम, तो ध्यान रखना ये इसका मतलब होता है कि दो चीजों को अलग-अलग भागों में डिवाइड करना। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? आगे चलें। ओके, तो ठीक है, सेप्टा सेप्टम बात क्लियर हो गई, आगे चलें। आर्ट्रिया ऑफ heart, तो ठीक है, ध्यान रखना इस चीज का, आर्टरी या आर्ट्रिया और आर्टरी इन दोनों में क्या है, डिफरेंस होता है। तो सिंपल सी बात है, हम देख ही चुके हैं अभी, फिर समझ लेते हैं इसको। ये क्या है, atria are the receiving chamber. Receiving chamber का मतलब क्या है, इसके अंदर ब्लड आता है। Pectinate muscles mark arterial walls, यानी कि आर्टेरियल वॉल के अंदर एक खास तरह की मसल्स पाई जाती हैं जिनको हम लोग क्या कहते हैं, पेक्टिनेट मसल्स कहते हैं। क्या कहते हैं, पेक्टिनेट मसल्स कहते हैं। Blood enters right atria from superior and inferior vena cava and coronary sinus. अब ये क्या चीज है, ब्लड जो है आर्ट्रिया में कहां से आता है, सुपीरियर और इंफीरियर वेना कावा। वेना कावा क्या है, एक टाइप की ब्लड वेसल्स होती हैं। आइए दिखाता हूं मैं इसको। Blood enters left atria from pulmonary veins, तो अब याद रखेंगे coronary sinus, inferior vena cava. अब इसकी हम बात करें अगर क्या है, तो थोड़ा सा डायग्राम यहां बना दूं अगर मैं, तो समझना बात को, ठीक है। अब यहां पर क्या कह रहा है, blood enters right atria from superior and right atria, यानी कि जो मेरे पास ये वाला चैम्बर होगा राइट वाला, इसके अंदर एक ऐसे मान लो, दिखा दे रहा हूं मैं, फिर बाद में प्रॉपर डायग्राम दिखाऊंगा, एक ऐसे मान लो, ठीक है। Superior and inferior vena cava, vena cava का मतलब होता है वो ब्लड वेसल्स, सुपीरियर मतलब अगर मान लो इसको मैं सुपीरियर बोल देता हूं, तो सुपीरियर का मतलब होगा ये मेरे heart जो ये है, यहां से जो अपर पार्ट है, ब्रेन है, यहां से है, हाथों से है, ये वाला ब्लड लेकर के यहां आएगी। और इंफीरियर, एक बार मैं इसको इंफीरियर बोलता हूं समझाने के लिए, इसकी लोकेशन थोड़ी सी चेंज रहेगी, दिखाऊंगा ये मैं। इंफीरियर का मतलब हो गया heart के नीचे वाला जो पोर्शन है वहां से ब्लड मेरा यहां पर आ रहा है। बात समझ में आ गई। देन कोरोनरी साइनस, जो heart की ही मसल से ब्लड वापस आता है घूम करके इसके अंदर, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, कोरोनरी साइनस।
कोरोनरी आर्टरी जो heart की मसल्स को ब्लड सप्लाई करती है और heart से नसें, ठीक है, एक और यहां दिखा देता हूं मैं ऐसे करके पतला सा दिस समझाने के लिए। ये क्या कोरोनरी से मतलब heart की ही, heart को जो ब्लड सप्लाई हुआ था, ठीक है, उसके बाद जब उसमें वापस से क्या आएगा, CO2 हो जाता है ज्यादा तो वापस यहाँ पे आता है ऑक्सीजन लेने के लिए, पूरी प्रोसेस समझेंगे। तो ये तीन मसल्स, तीन ब्लड वेसल्स की बात हो रही है। Blood enters left, left atria from pulmonary vein, तो लेफ्ट वाला पार्ट है ये, यहां पर केवल और केवल क्या है, पल्मोनरी, यानी कि लंग्स, पल्मोनरी वीन। पूरी प्रोसेस समझेंगे अभी इसको हम लोग, जब हम लोग समझेंगे डबल सर्कुलेशन यानी की बात करेंगे, यानी कि सिस्टमिक सर्कुलेशन की बात करेंगे, तो वहां पे इसको और पूरा डिटेल में समझेंगे। तो ये अपने पास क्या आ गया, पल्मोनरी वीन, ठीक है। तो चार ये याद रखेंगे, इंफीरियर वेना के बाद, सुपीरियर वेना के बाद, कोरोनरी साइनस, और लेफ्ट वाले में कौन है, पल्मोनरी वीन। यहां पे ब्लड एंटर करता है। वेंट्रिकल्स की बात करें, ventricles are the discharging chambers. Discharging मतलब यहां से ब्लड निकल करके क्या जाता है। लेफ्ट वाले की बात करूं तो यहां से निकल के टू बॉडी, और राइट वाला कहां भेजता है, टू लंग्स, ठीक है ना। राइट वाला कहां भेजेगा, वेंट्रिकल लंग्स के पास ऑक्सीजन लेने के लिए, और जो ऑक्सीजन लिया हुआ ब्लड यहां आ जाता है, ये भेजता है बॉडी के पास, ठीक है। आगे आते हैं, right ventricle pumps blood into the pulmonary trunk, ठीक है। राइट वाला कहां भेज रहा है, पल्मोनरी ट्रंक। पल्मोनरी ट्रंक मतलब हमारे लंग्स के पास भेज रहा है। पल्मोनरी वो जो, जो रास्ता, पल्मो, पल्मो मतलब पल्मो मतलब लंग्स, ठीक है ना। Left ventricle pumps blood to the aorta. Aorta यहां पर होता है, पीछे से निकला हुआ होता है, एक अरोटा का बड़ा सा पार्ट होता है, जो कि फाइनली मैंने यहां से दिखा दिया है समझाने के लिए, बट ये ऐसे नहीं होता, ये पीछे से, जैसे मान लो heart है ना, तो पीछे से ऐसे करके निकल के आती है ये ब्लड वेसल्स, ठीक है, सामने से नहीं है, कंफ्यूज मत कर जाना, समझाने के लिए है केवल। देखो थोड़ा सा बता देता हूं मैं, डायग्राम एक समझा देता हूं ताकि चीजें, एक्सटर्नल heart वाल्व्स आ गई यहां पर। अब ये देखो, ये अगर मैं इसको काट दूं, ठीक है ना, तो ये बंद है अभी heart मेरा, ठीक है ना। तो देखो ये है अरोटा, अरोटा देख रहे हो, ये है अरोटा। यहां से फिर मेरे क्या है, ब्रैचियोसेफेलिक ट्रंक, ठीक है, लेफ्ट कॉमन कैरोटिड, कैरोटिड मतलब हमारी गर्दन पे जा रहा है, सबक्लेवियन आर्टरी, ठीक है ना। ब्रैचियोसेफेलिक रहता है हमारे पास कि ये हमारा, ये हाथों से लेकर यहां पर सबक्लेवियन आर्टरी, फिर नीचे की पूरी बॉडी की तरफ ट्रांसफर किया जा रहा है ब्लड, ठीक है। ये एरोटिक, ये जो इस टाइप से मुड़ा हुआ है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एरोटिक आर्क कहते हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है। अब ये देखो, ये है पल्मोनरी वीन्स, यानी कि यहां से ब्लड आ रहा है, ठीक है। ये पल्मोनरी ट्रंक, ये पल्मोनरी आर्टरी, यहां से ब्लड जा रहा है, ठीक है। यानी कि अगर मैं इसको डिवाइड कर दूं इस टाइप से, तो यहां पे तुम लोग थोड़ा सा समझना बात को, ये चैम्बर ऊपर का ले लो, ये चैम्बर यहां पे ऊपर का ले लो थोड़ा सा, ठीक है। और ये एक मिनट थोड़ा सा वापस से मैं इसको थोड़ा सा रिप्रेजेंट करूं तो चीज़ें समझ में आएंगी।
इस टाइप से कर लेते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ठीक है, ये राइट, राइट, ये लेफ्ट, ये लेफ्ट, ये क्या है, आर्टरिया है। तो देखो यहाँ पर क्या है, ये क्या है, सुपीरियर वेना केवा ऊपर से आ रहा है, इंफीरियर वेना केवा इसके पीछे होता है, दिखाऊंगा अगले डायग्राम में अभी तुम्हें। ठीक है, सुपीरियर वेना केवा, ठीक है, और इसी के जस्ट पीछे की तरफ देखिए अगला डायग्राम यही है कि नहीं है, हम्म, ये देखो, ये इंफीरियर सुपीरियर वेना केवा ऊपर से आ रहा था, वहां दिख रहा था, और ये इंफीरियर ना पीछे की तरफ है, ये heart को ऐसे उल्टा कर दिया, तो इंफीरियर वेना केवा पीछे की तरफ है, इसीलिए वहां पर ये ऊपर का ये वाला पार्ट कहां जा रहा है, दिस इज द ये वाला पार्ट है, आर्टरिया वाला पार्ट है। ठीक है, तो यहां पर इसीलिए ये चीज पीछे है, इसके समझ में नहीं आ रही है। तो सुपीरियर वेना कावा हो गया, इंफीरियर वेना कावा आ गया, और एक मेरे पास क्या था, कोरोनरी साइनस, इधर पे होना चाहिए, देखते हैं, ये देखो this is the coronary sinus. ठीक है, दिख रहा है ये, ये ऐसे आकर के यहां जा रहा है करके। तो ये चीज तुम लोगों को क्या है समझनी है कि ये पीछे वाला पार्ट था, इसलिए तीन सुपीरियर तो दिखा बट इंफीरियर और कोरोनरी साइनस नहीं दिखाई पड़े। क्लियर है बातें? अब यहां से देखो क्या है जो मैं बता रहा था, यहां से ब्लड कहां जा रहा है, टू लंग्स, यानी कि ये मेरे पास क्या चीज है, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी, लंग्स के पास जा रहा है ये। ठीक है, लेफ्ट यहां से डिवाइड हो जाएगा ये, लेफ्ट और राइट के तले ट्रांसफर हो जाता है ये। और यहां, सॉरी हाँ, लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी ये इस तरफ जा रहा है, और ये पल्मोनरी वीन्स यहां से ब्लड आ रहा है लेफ्ट में, फिर यहां इसमें जाएगा। अब जरा बात को समझना, यहां से ये क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल, यहां से जो ब्लड है ये, ये देख रहे हो, ये, ये वाला पार्ट, ये एक्चुअली ऐसे होता हुआ ऐसे जाता है ये इसके अंदर। थोड़ा सा एक और डायग्राम देखें और अच्छे से क्लियरिटी आएगी। ये देखो, ठीक है, अब यहाँ पे इसको काट दिया है तो तुमको एक और चीज क्लियर हो जाएगी यहाँ पर अब कि जो ये अरोटा है, है ना, एरोटिक आर्क, ये अरोटा, ये और ये मेरे पास क्या है, this is the branches of pulmonary artery. तो इसके जस्ट ये एरोटा ना इसके पीछे की तरफ है और ये इसके आगे की तरफ है। जब काट दिया हमने इस तरीके से, यही डायग्राम तुमको बनाना है, बताऊंगा मैं आपको, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है इस तरीके से ब्लड वेसल्स किस तरह से जा रही है। अच्छा, मैं जब तुमको समझाता हूं, ये मैंने क्यों दिखा दिया, तुम लोग कंफ्यूज हो जाओगे। मैं जब समझाता हूं तो देखो मैं इसी का डायग्राम कैसे बनाता हूं। अब ये अगर तुम्हें समझ में आ गया कि देखो ये क्या आ गया, ऑरिकल, ये वेंट्रिकल, ये इसका वेंट्रिकल, ये इसका ऑरिकल, ठीक है ना। तो यहां से पाइपिंग ये गई, यहां से पाइपिंग ये गई, ये जा रही है टू बॉडी, ठीक है, ये जा रहा है टू लंग्स, टू लंग्स, ये दिखाई पड़ रहा है। कलर यहां पे कोई दूसरा कर लें, ठीक है, ये हो गया बॉडी के पास, ये हो गया लंग्स के पास, ठीक है ना। अब यही डायग्राम तुम लोगों को बनाना है, ठीक है। अब जब मैं डायग्राम बनाऊंगा तो क्या होगा, अब इसी का डायग्राम अगर मैं जब बनाऊंगा तो बेटा देखो मैं कई बार अब ज्यादातर आगे जब समझेंगे ना हम लोग, इसी को मैं ऐसा बना दूंगा। देखो समझ लो बात को अच्छे से, मैं चार चैम्बर ऐसे दिखाया दिखाऊंगा, एक दो तीन चार, ठीक है। यहां से जो ब्लड वेसल निकलेगा उसको मैं ऐसे दिखा दूंगा, यहां से जो निकलेगा उसको मैं ऐसे दिखा दूंगा, तो कंफ्यूज मत करना। या मान लो मैं इस तरह कोई डायग्राम बना दूं, या कहीं पे कोई तुम्हें डायग्राम दिखता है समझने के लिए, यहां से मैं दिखा दूं वेंट्रिकल, यहां दिखा दूं मैं ये, और यहां से ऐसे, और यहां से ऐसे, तो कंफ्यूज मत कर जाना कि सर ने तो यहां से दिखा दिया, यहां पे ऊपर से था। ये समझाने के पर्पज से डायग्राम होता है, एक्चुअल में सारा सब ऊपर से ही जा रहा है, इसका सारा निकलने वाला सब सारा सिस्टम है। क्लियर है, समझे अब बात को, आ जाए अपने ओरिजिनल पॉइंट पे जहां थे। तो मेरे ख्याल से अब ये बातें काफी हद तक क्लियर हो गई होंगी, चैम्बर्स वगैरह बातें सब समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो एक्सटर्नल heart की बात करें तो major vessels of heart, vessels returning blood to the heart include, जो वेसल्स heart में आ रही हैं ब्लड को लेकर के, superior and inferior vena cava देख लिया हमने, right and left pulmonary vein ये भी देख लिया हमने। Vessels conveying blood away from the heart, कौन कौन heart से दूर लेके जा रहे हैं ब्लड को, तो pulmonary trunk which split into right and left pulmonary artery, जो मेन पल्मोनरी ट्रंक होता है जो लेफ्ट और राइट आर्टरी में क्यों कन्वर्ट हो जाता है कि लेफ्ट लंग्स में लेके जाना है, राइट लंग्स में लेके जाना है। देन असेंडिंग एओर्टा, इसके तीन ब्रांचेस होते हैं, ब्रैचियोसेफेलिक मैंने बताया, लेफ्ट कॉमन कैरोटिड और सबक्लेवियन। ब्रैचियोसेफेलिक जो रहता है अपना ये वाले पार्ट में रहेगा, कैरोटिड अपने गर्दन वाले पार्ट के लिए हो जाता है, सबक्लेवियन बाद बाकी अपनी पूरी बॉडी के लिए सप्लाई करता है, ठीक है। जो तीन नसें निकली हुई थी ये देख रहे हो, ये एक दो और तीन, यही तीन है वो, तो नाम थोड़े से तुम्हें पता होने चाहिए। आगे आते हैं, अब heart के वाल्व्स की बात करें। वाल्व, वाल्व यहां क्यों समझना है हमको, ये देखो this is the original valve, ठीक है। वाल्व एक तरह की मसल्स होती हैं, क्या होती हैं ये, ये देख रहे हो ऐसे, ये एक वाल्व का मतलब क्या होता है, मसल्स, ये, ये और ये, एक दो और तीन, इसीलिए इसको ट्राइकस्पिड बोल दिया जाता है। क्या बोला जाता है, ट्राइकस्पिड, और ये बाइकस्पिड। जब प्रेशर पड़ता है, है ना, इस टाइप से प्रेशर पड़ेगा तो ऐसे खुल जाएगा, फिर ये बंद हो जाएगा। वापस तुम खोलो पीछे की तरफ खुल जाएगा, तो पीछे की तरफ ये नहीं खुलेगा, यहां से प्रेशर पड़ेगा तो ऐसे आगे खुल जाएगा, बीच में छेद चला गया, फिर ऐसे बंद, है ना, खुल जाएगा तो ये इस तरीके से, फिर ये वापस बंद। कहो पीछे वापस खुल जाए तो पीछे नहीं खुलेगा, ये देख रहे हो ना, ऊपर से पीछे से आएगा स्मूथ रहेगा, यहां से वापस खुलने का ऑप्शन नहीं है इसके पास। तो ये वॉल्व्स क्या काम करती हैं इनको हमें समझना है। अब ये वॉल्व्स को हम थोड़ा देख लें। वॉल्व समझ गए, वॉल्व्स क्या है, एक तरह के ढक्कन है एक तरफ से, यानी कि यूनिडायरेक्शनल। वॉल्व क्या काम करते हैं, खून एक ही दिशा में जाए वापस ना आए। वॉल्व क्या काम करते हैं, थोड़ा सा पतला कर लें।
Send blood in unit direction. कोशिश करते हैं ये कि ब्लड जो है वो एक ही डायरेक्शन में फ्लो करे, बैक ना मारे। अब ये वाल्व कहां कहां पाए जाएंगे, तो ये ऐसे हो सकता है तुमको एक बार समझ में ना आए, तो वापस से मैं इसको ले चलता हूं तुमको अपने डायग्राम के पास, बात समझना आप। ये देखो भाई, ऐसा कलर लेते हैं जो कि सब में नजर आ जाए। है कोई ऐसा कलर? चलो ये वाला ले लेते हैं, ठीक है। अब देखो जरा, जो ऑरिकल है, ऑरिकल से इधर जाएगा तो एक यहां पे पाया जाता है ट्राइकस्पिड वाल्व, तो इसको मैं ऐसे कर देता हूं, अच्छा चेंज, चलो ठीक है, इस टाइप से दिखा देता हूं। ये ट्राइकस्पिड वाल्व है, यहां से जब यहां आता है तो यहां पर क्या होता है, बाइकस्पिड वाल्व होते हैं। अब जब ये पिचकते हैं तो फोर्सफुली क्या करते हैं, धक्का ऊपर मारते हैं। तो यहां पे देखो, इसको मैं इरेज कर दूं तो यहां दिखा रखा है, ये देखो, ये देख रहे हो, ये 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 दिखा रखा है, ये ये वाल्व है। तो इस टाइप से होते हैं कि ऐसे तो नहीं खुलेंगे, लेकिन ऐसे धक्का लगता है तो खुल गए और वापस खून आने के चांस नहीं होते हैं। तो ये होते हैं, इनको हम कहते हैं सेमी लूनर वाल्व। ये देखो यहां पर भी मौजूद है, ठीक है ना, ये हमारे यहां पे, यानी कि जब वेंट्रिकल पिचकेंगे और फोर्सफुली ये इधर धक्का मारेगा, ये इधर धक्का मारता है, ये वाल्व खुल जाते हैं, खून आगे चला जाएगा। खून अगर वापस आने की कोशिश करेगा तो बंद हो जाते हैं, खून वापस नहीं आएगा, ये भी बंद हो जाएगा, खून वापस नहीं आएगा। तो ये जो वाल्व होते हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं, सेमी लूनर वाल्व कहते हैं। तो सेमी लूनर वाल्व कहां पाए जाएंगे? वेना कैवा में और एरोटा में, ठीक है। और ऑरिकल से वेंट्रिकल के बीच में क्या पाए जाएंगे? ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व। ट्राइकस्पिड राइट वाले में, बाइकस्पिड लेफ्ट वाले में, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखेंगे। ये हमारा देखो ऐसे देखते हैं तो ये हमारा जो लेफ्ट हाथ आ रहा है तो ये एक्चुअली राइट होता है और ये हमारा लेफ्ट हो जाता है, क्योंकि heart एक्चुअली ऐसा है, ये heart ऐसे लेके आएंगे तो ऐसे रखा जाएगा सामने, तो ये लेफ्ट वाला पार्ट ये हो गया, राइट वाला पार्ट ये हो गया, ठीक है ना, कंफ्यूज नहीं करना। तो अब ये वाल्व अगर तुम लोगों को समझ में आ गए हो तो ये देखो वाल्व का थोड़ा डायग्राम मैंने यहाँ देने की कोशिश की, ये तुमको ओरिजिनल दिखाने की कोशिश की मैंने, ट्राइकस्पिड वाल्व है ये, ठीक है। और ये देखो ये एरोटिक वाल्व है, ये पल्मोनरी वाल्व है, सारे वाल्व दिखा रखे हैं। इनके बारे में अगर हम पढ़ें तो देखो जरा क्या लिखा हुआ है। आओ, heart वाल्व इंश्योर्स यूनिडायरेक्शनल, क्या काम है इनका? यूनिडायरेक्शनल ब्लड फ्लो। ये कोशिश करते हैं कि ब्लड एक ही डायरेक्शन में जाए थ्रू the heart, heart में बैक नहीं होना चाहिए। आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, यानी कि आर्ट्रिया और वेंट्रिकल के बीच में, lie between the atria and the ventricle. AV valve prevent backflow into the atria when ventricle contract. जब वेंट्रिकल्स पिचकते हैं फोर्सफुली तो ब्लड बैक ना चला जाए, उसको रोकेगा, आर्ट्रिया में वापस से आर्ट्रिया में ना चला जाए। Chordae tendineae anchor AV valve to papillary muscles. Chordae tendineae, आ, ये रहा देखो, रुक, ये देखो कहाँ पे गया, देखो ये है पेपिलरी मसल्स, पेपिलरी मसल्स ये नहीं, यहाँ पर है ये, ठीक है ना। और कॉर्डिया टेंडे यहाँ पे नहीं दे रखा है, कॉर्डिया टेंडे एक्चुअली ये होते हैं, बीच में पाए जाते हैं ये ट्राइकस्पिड, ये वाल्व हैं ये, और ये कॉर्डिया टेंडे होते हैं, और ये पेपिलरी मसल्स हैं। एक्चुअली एक धागा नुमा समझ लो, ऐसा समझ लो कि एक इलास्टिक टाइप होता है कि वाल्व को होल्ड करके रखता है, जिससे कि वाल्व अपनी पोजीशन पे मेंटेन रहे, है ना। अदरवाइज क्या होगा, प्रेशर लगेगा तो खुल जाएगा, ज्यादा प्रेशर आएगा तो ये मसल्स उसको होल्ड करके रखेंगे, ताकत, ताकत देती है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे, कॉर्डे टेंडिने एंकर मतलब जकड़ के रखता है एवी वाल्व को टू पेपिलरी मसल्स के साथ, पेपिलरी मसल्स के साथ बांध के रखता है। ज्यादा तेज प्रेशर पड़ता है तो ऐसा ना हो कि वाल्व फट जाए या इधर उधर हो जाए ज्यादा। Semilunar valve prevent backflow of blood into the ventricles. Semilunar valve कहां पाए जाएंगे? ये देखो, ये, ये सेमीलूनर वाल्व है, ये, ये रोकते हैं कि वापस से ये वेंट्रिकल में खून ना आ जाए, जो यहां से पंप हुआ है ब्लड ये वापस वेंट्रिकल में ना आ जाए। तो ध्यान रखेंगे जो सेमीलूनर वाल्व है वो ब्लड को वेंट्रिकल में आने से रोकेंगे कि वापस वेंट्रिकल में ना आ जाए। क्लियर है बातें? ठीक है। Aortic semilunar, semilunar valve lie between the left ventricle and the aorta. ये क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछे जा सकते हैं कि एरोटिक सेमीलूनर वाल्व, तो हम सबको पता है एरोटिक मतलब एरोटा वाला पाया जाएगा ये, तो एरोटा वाला कहां से कहां, हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल में आने से रोक रहा है। इसी तरीके से पल्मोनरी होगा तो वो राइट वेंट्रिकल में आने से रोकेगा, ठीक है। Pulmonary semilunar valve lies between the right ventricle and pulmonary trunk. इसको हम लोग पल्मोनरी ट्रंक बोल देते हैं। ये जो मेन इसका ये आया ना, ये मेन जो ब्लड वेसल है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, पल्मोनरी ट्रंक बोल देते हैं। ये हमारा एरोटा हो गया। बातें उम्मीद कर रहा हूं समझ में आ रही होंगी। ये यही है इसकी एनाटॉमी, वाल्व को लेकर के हर एक चीज को लेकर के समझनी पड़ेगी। अब atrioventricular valve function and semilunar valve function, in valve का फंक्शन क्या है? तो the opening between the right atrium and the right ventricle is guarded by a valve formed of three muscular flaps और कप्स। तो अगर वाल्व के बारे में आ जाता है, चाहे ऊपर वाला लिख दो चाहे इस तरीके से लिख दो, तीन मस्कुलर फ्लैप्स होते हैं। मस्कुलर फ्लैप्स हम लोग देख चुके हैं, मसल्स के फ्लैप्स होते हैं ये, एक दो और तीन है ना, थ्री मस्कुलर फ्लैप्स या टू मस्कुलर फ्लैप्स रहेगा बाइकस्पिड में। तो कह रहा है फ्लैप्स होते हैं, the tricuspid valve whereas a bicuspid और mitral valve guard the opening between the left atrium and left ventricle. Atria और वेंट्रिकल बीच में, इसे मिट्रल वाल्व भी कहते हैं। जो हमारे पास ये है ना बाइकस्पिड, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मिट्रल वाल्व। याद रखेंगे, सब तुम्हारा वन मार्क्स क्वेश्चन है, ठीक है। Guard the opening between left, ठीक है। The opening of the right and left ventricle, अच्छा कुछ कट गया ये। तो opening of opening of the ये वर्ड कट गया यहाँ पर। यहाँ पर एक और ज़िक्र होना चाहिए था, इसको मैं चेक कर लूँगा। यहाँ पर अगला ज़िक्र हो जाएगा, मतलब ऊपर वाली ही बात लिखी, इसको तुम छोड़ देना, इसकी जरूरत नहीं, काट दो इसे, ठीक है ना, इसको काट दो, ठीक है। वही सारी बातें हैं जो ऊपर लिखी हुई हैं, कौन सा वाल्व कहाँ पाया जाता है, कौन सा वाल्व किसके बीच में पाया जाता है, कौन सा वाल्व कहाँ ब्लड को बैकफ्लो होने से रोकेगा। इसको काट दो, मैं इसको पैराग्राफ में लिखने की कोशिश कर रहा था, शायद मिस भी हो गया, कोई दिक्कत नहीं, डबल कंफ्यूजन हो जाएगा, इसको हटा देना इसको, ठीक है ना। आगे आते हैं एक्सटर्नल heart. अब हमारा वाल्व का सारा काम खत्म हो गया, हमने मसल्स देख ली, वाल्व देख ली, यही सब चीजें हैं, हमने सारी आ, वो समझ ली कि कौन कौन सी वहां से वीन्स वगैरह आ रही हैं, आर्टरी वगैरह जा रही हैं। तो एक्सटर्नल heart का व्यू है ये, यहाँ पे सारे टर्म्स तुमको समझ लेने हैं, ये सब हम समझ चुके हैं पहले ही, कोई समझ में ना आए तो इसको पूछना मेरे को, कमेंट करना। फिर हमारे पास ये बैक डायग्राम, अच्छा ये जो है ये फ्रंट व्यू है, एंटीरियर व्यू, सामने से देखेंगे, जैसे किसी का heart सामने से देख रहे हो, इसी heart को ऐसे घुमा दें तो हमको कैसा दिखाई पड़ेगा, तो वो हमको कुछ ऐसा दिखाई पड़ेगा पीछे की साइड से, ठीक है। ऑरिकल ऑफ लेफ्ट आर्टरी में ऑरिकल है, ठीक है, उसका जो जहां पे ब्लड इकट्ठा होता है। तो तमाम चीजें हैं, ग्रेट कार्डियक वीन भी कहते हैं, circumflex branch of left coronary artery. तो ये कुछ टर्म्स हैं, ठीक है, इनको याद रखोगे। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है एग्जाम में, जब एग्जाम में लिखा हुआ फॉर एग्जाम तो तुमको कैसा डायग्राम बनाना है, ये डायग्राम। अब इसको तुम लोग कहोगे सर ऐसा कैसे बनाएंगे, इतना बेटा करना पड़ेगा, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। जैसे मैं इसको थोड़ा छोटा कर दूं और तुमको एक छोटा सा एग्जाम्पल दूं बना करके कि तुम कहोगे सर ने तो दे दिया, तो बेटा हमने दे दिया तो चलो हम तुमको बना के भी दिखाते हैं। मेरी ड्राइंग ड्राइंग बहुत गंदी है, लेकिन जस्ट एक इमेजिन करता हूं मैं कि चलो मेरे को बनाना है, मैं एग्जाम में जा रहा हूं करके। तो यहाँ पर बहुत से तरीके हैं करने के, ठीक है। जैसे कि देखो शुरुआत करोगे तो चीज़ें होंगी भी और बनाने की कोशिश ही नहीं करोगे तो फिर ठीक है, इरेजर ले लोगे, पेंसिल ले लोगे, ठीक है, और इस टाइप से, जरूरी नहीं है कि बिल्कुल जैसा है एकदम वैसा ही तुम बनाओ, तो कोशिश करोगे, कोशिश करने में कोई दिक्कत नहीं है। इस टाइप से ऐसे कर दोगे, ठीक है ना, और ये इस टाइप से ऐसे कर, थोड़ा सा कोशिश करोगे बेटा तो हो जाएगा। फिर इसको थोड़ा सा ऐसा करके, ऐसा करके यहाँ से ये निकाल दोगे तीन, थोड़ी सी मेहनत करोगे या स्केच की कोशिश करोगे तो बन जाएगा, ठीक है ना। मैंने ये तुम्हें यहाँ पर तुम लोग फिर एक ये बना दोगे, और मेंशन करते चले जाओगे चीज़ों को, तो ये बन जाएगा, डिफिकल्ट नहीं है, चीज़ों को मेंशन कर दोगे, ठीक है, इस तरीके से। तो एक जिस अपने सहूलियत के हिसाब से तुम्हें सीखना है, ठीक है, देखो मैंने देख देख के बनाने की कोशिश की है, चार पांच बार प्रैक्टिस करनी पड़ेगी तो अच्छा डायग्राम बना लोगे। डायग्राम कम से कम मान के चलो दो नंबर, और कोई बड़ी बात नहीं तीन नंबर में पूरे में आ जाए डायग्राम। बात समझ में आ रही है? डायग्राम दो नंबर या तीन नंबर में बिल्कुल आ सकता है। क्लियर है? ठीक है, आगे देखें जरा इसमें क्या है हमारे पास अब। I think ये हो गया, ये हो गया। थिकनेस, ये भी अगेन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, इसको भी हम जरा समझते हैं। तो देखो क्या कह रहा है, थिकनेस की बात करें, कह रहा है arteries are thin walled, deliver blood to adjacent ventricle. पहला क्वेश्चन ये आएगा कि why arteries are, arteries wall are thin compare to ventricle wall, यानी कि हमको अच्छे से पता है। देखो मैं चैम्बर बनाऊंगा बार बार, बार बार हार्ट तो मुझसे नहीं बनेगा समझाने के लिए। इसकी जो दीवारें हैं वो कुछ ऐसी होती हैं, मतलब एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूं मैं, इतनी मोटी होंगी, इसकी दीवार कुछ मोटी होती है, इसकी दीवार सबसे ज्यादा मोटी होती है, ये थिकनेस है। तो समझ लो ये राइट है और ये लेफ्ट है। तो आर्टरियों की दीवार पतली है, वेंट्रिकल की दीवार मोटी है, ऐसा क्यों, वाई? सीधा सा आंसर है, वेंट्रिकल को बड़ा तेजी से प्रेस करके ब्लड को दूर भेजना होता है, इसको भेजना होता है लंग्स के पास जो कि जस्ट इसके पीछे होता है। लेकिन जो आर्टरिया है उसको तो केवल कहां भेजना है, वेंट्रिकल पे, पतला भी होगा चलेगा, उसे ज्यादा प्रेशर नहीं लगाना। लेकिन जो अपना ये लेफ्ट वाला वेंट्रिकल आता है भैया, इसको भेजना है पूरी बॉडी में, पूरी बॉडी, सर से लेकर के हमारे पैर के अंगूठे तक, बहुत तेजी से प्रेस करना होता है। अगर ये दीवार मोटी नहीं होगी तो फट जाएगी, फटने की संभावना हो जाती है, ठीक है ना। यही वजह है आर्टरिया की दीवार पतली होती है। वन मार्क्स क्वेश्चन बिल्कुल आ सकता है, क्यों? Because deliver blood to adjacent ventricle, क्योंकि इसको जस्ट बगल बाजू में ही वेंट्रिकल को ब्लड देना होता है। Ventricle walls are much thicker and stronger, ज्यादा होती है, क्यों? क्योंकि उनको बॉडी में सप्लाई करनी होती है। अब उसमें भी question, right ventricle supply blood to the lungs, little flow, उसका रेजिस्टेंस बहुत कम है। Left ventricle walls is thickest, सबसे ज्यादा मोटी है टू सप्लाई सिस्टमिक सर्कुलेशन, ठीक है ना, क्योंकि उसे पूरे बॉडी में सिस्टम सर्कुलेट करना होता है। Myocardium of left ventricle is much thicker than the right. तो यहां पर एक क्वेश्चन ये आ गया, मायोकार्डियम जो होता है वो लेफ्ट वेंट्रिकल का बहुत ज्यादा मोटा है राइट से, क्योंकि उसे पूरी बॉडी में सप्लाई करनी होती है, बड़ा तेज से उसे कॉन्टैक्ट करना होता है, कंप्रेस करना होता है, तब जाकर के वो सप्लाई कर पाता है, ठीक है। तो अगेन यहां पर ये इंपॉर्टेंट पार्ट था और इस तरीके से हमारी एनाटॉमी खत्म होती है। बेटा ध्यान रखना, एनाटॉमी का क्वेश्चन या तो पांच नंबर में आएगा, दो या तीन नंबर में आएगा, तो उनके अंदर से कोई क्वेश्चन बन के आएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन मैं दूंगा, ऐप पे जाके चेक कर लेना, ठीक है ना।
तो करना क्या है, रिवाइज करना है, चीज ये आसान नहीं है, ठीक है। दो तीन बार पढ़ना पड़ेगा, एक बार आज पढ़ लिया फिर तीन दिन बाद फिर रिवाइज कर लिया, इस तरीके से करोगे तो इजीली उसका एनाटॉमी को समझ पाओगे और लिख पाओगे। स्ट्रक्चर यानी कि डायग्राम की प्रैक्टिस जरूर कर लेना, इंपॉर्टेंट है, आने की संभावना बहुत ज्यादा है। बात बाकी मेरा नंबर है, नोट्स डिस्क्रिप्शन के लिंक पे मिल ही जाएंगे। तुरंत नहीं आते हैं तो एक दिन का वेट कर लें, आ जाएंगे, ठीक है ना। कई बार थोड़ा लेट हो जाता है, उसके लिए बिल्कुल परेशान ना हो। बात बाकी ये अपना ऐप है जहां से आप लोग फायदा ले सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे बच्चे इस ऐप से फायदा ले रहे हैं, ठीक है ना। तो करना क्या है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.